नमस्कार साथियों, मैं Pankaj Singh एक बार फिर से आपके अपने चैनल VCL with Pankaj Singh पर स्वागत करता हूं। तो आज हम लोग <clears throat> पांचवें पड़ाव पर पहुंच चुके हैं। जी हां, पांचवें भाग में शारीरिक शिक्षा के लिए जो टीजीटी और पीजीटी का क्लास चल रहा है, आप लोग बाकायदे नोट्स बनाते चलिए। साथियों, एक कयामत आएगी, ऐसा मैटर आपको मिलेगा जहां से प्रश्न बाहर आने की संभावना बहुत कम रहेगी। तो आप लोग बस केवल वीडियो देखिए मत, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बढ़ाइए इसको, क्योंकि आने वाले समय में हो सकता है पता नहीं क्या हो। इसलिए आप लोग जम करके न केवल देखिए बल्कि नोट्स बनाइए। पीडीएफ वगैरह सब मिलेगा, लेकिन अभी थोड़े से समय के बाद। अब आपको यह तो विश्वास हो गया होगा कि मैं रेगुलर हूं, रेगुलर रहूंगा। हो सकता है एक आध दो दिन बीच में कहीं, एक आध दिन कहीं गैप हो, लेकिन रेगुलर आपका वीडियो रहेगा। जी हाँ, इसके साथ साथ कई और सब्जेक्ट पर वीडियो आने वाले हैं, लेकिन फिजिकल का रुकने वाला नहीं है। आज हम पांचवें भाग में आते हैं। हमने प्रथम दो भाग एथेंस यानी यूनान को देखा, स्पार्टा यूनान को पूरे देखा। दूसरे भाग में हमने रोम को देखा और तीसरे भाग में हमने germany को देखा। और ये सारे <clears throat> देखिए क्या आश्चर्य की बात है कि सारे देश जहां पर शारीरिक शिक्षा के बारे में सोच प्रारंभ हुई वह यूरोपियन कंट्री है। कल मैंने यूरोप के बारे में थोड़ा सा हैंडमेड फिगर से बताया था, जबकि यूरोप को जानने के लिए कम से कम थोड़ा बहुत फिगर तो होना चाहिए। जी, हो सकता हो ये सफेद व्हाइट पर कुछ प्रॉब्लम हो, लेकिन फिर भी जान लीजिए। तो <clears throat> ये है यूरोप का फिगर, है ना। हमने कल बताया था यूरोप कहाँ है। ये उत्तरी अमेरिका, ये दक्षिणी अमेरिका, ये यूरोप। यहां पर बताया था मैंने तीन अंगुली की तरह निशान है और ये अफ्रीका है। तो हमको चूंकि सारे देश अभी तक जितना पढ़े हम लोग यूरोप में <clears throat> यूरोप में ही आ रहे हैं। देखिए हमने किसको पढ़ा, कल germany को पढ़ा। ये देखिए नीला वाला सब समंदर है, इंग्लिश चैनल। <clears throat> चूंकि यह भी खेल में शामिल है, इंग्लिश चैनल फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में। ये देखिए इंग्लैंड है, फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में लगभग लगभग जिस प्रकार से मैराथन की दौड़ बयालीस दशमलव एक नौ पांच होता है, वही लगभग सेम सेम थोड़ा बहुत अंतर के साथ यह भी पानी की तैराकी होती है जबरदस्त। ठीक है, हम लोग बाद में देखेंगे फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में इंग्लिश चैनल।
हम लोग अभी तक क्या देखे, देखिए ग्रीस ये है, लगभग इटली से सटा हुआ। हमने रोम देखा, देखिए इटली रोम, ठीक है। यूनान में देखा एथेंस और स्पार्टा देखा, पूर्व एथेंस उत्तर एथेंस देखा। हमने रोम में देखा पूर्व रोम और उत्तर रोम। कल हमने germany को देखा, germany में चार लोगों को देखा, आपको याद होगा, लुडविग जॉन, गट्स मट्स, एडोल्फ स्पीज और जॉन बेस्डा। तो आप लोग दोहराते चलिएगा साथियों। मैं एक बात जानता हूं, किसी चीज में महारत हासिल करना है तो किसी एक किताब को या एक मैटर को सौ बार पढ़िए, न कि सौ मैटर को एक दो बार पढ़िए। बार बार पढ़िए, बार बार पढ़िए, आपके दिमाग में घुस जाएगा। तो आज हम लोग चलेंगे Sweden. देखिए उंगली की तरह ये तीन है, तीन, और लगभग दुनिया में जितने भी सूचकांक आते हैं उनमें यह तीनों ज्यादातर पहले दूसरे तीसरे पर सब रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ का जीवन प्रत्याशा जबरदस्त है, यहाँ के प्रति व्यक्ति आय जबरदस्त है, यहाँ अमीरी बहुत ज्यादा है, जनसंख्या बहुत कम है, लेकिन उनका रहन सहन का स्टाइल और सब कुछ बड़ा ही डिफरेंट है। दुनिया का सबसे शिक्षित देश है Sweden, सबसे शिक्षित देश। ध्यान दीजिएगा, सात साल में यहाँ पर सात साल के बाद बच्चे जब सात साल के होते हैं तब जाके इनको स्कूल में भेजा जाता है। इतने मैच्योर होते हैं वो लोग, इतनी उम्र में इतने परिपक्व हो जाते हैं कि जो हम लोग एल के जी यू के जी ये वो है ना आइस बाइस करते हैं दुनिया भर के सालों में, उनकी प्रतिभा, उनकी प्राकृतिक सुषमा को, उनकी जो नेचुरल एबिलिटी या खास करके बचपन को छीन करके जो हम लोग छोटे छोटे उम्र में केवल एक दिखावे के लिए डालते हैं, वहां पर ऐसा नहीं होता। सात साल की उम्र में वह एंट्री लेते हैं और उसके बाद थोड़े ही समय में उनको टेबल्स और ये जितने ये नंबर्स, गिनती, पहाड़ा, सब कुछ एक साल के अंदर वो मैथ वगैरह सब लगाने लगते हैं। फिलहाल तो नॉर्वे, Sweden, फिनलैंड, यह तीनों देश गजब के देश हैं। और उसमें यह भी आ जा रहा है साथियों, डेनमार्क और आइसलैंड, यह पांचों एक समूह बनाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं स्कैंडिनेवियन देश। स्कैंडिनेवियन कंट्री में पांच देश आते हैं, Norway, Sweden, Finland, Denmark, Iceland. Sweden को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, अल्फ्रेड नोबल। शायद आपने नाम सुना होगा अल्फ्रेड नोबल, जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था, जिन्होंने डायनामाइट का आविष्कार किया था, जिनके नाम पर नोबेल पुरस्कार दिया जाता है, यहीं के थे। स्वीडिश क्रोनर जो वहां की मुद्रा है, आज भी दिया जाता है, छह क्षेत्रों में, छह क्षेत्रों में इनाम दिया जाता है नोबेल पुरस्कार में, ठीक है। तो Sweden फिलहाल तो हम लोग आज पढ़ेंगे Sweden का इतिहास, ठीक है। ये ध्यान दीजिएगा, ये यूरोप है, ये यूरोप, इधर इसके नीचे जस्ट ये अफ्रीका हो जाता है, देखिए ये वाला अफ्रीका हो जाता है। तो अभी तक जितना भी देश हमने देखा यूरोप, बल्कि लास्ट वाला पार्ट जो हमारा आएगा डेनमार्क का, वो भी देखिए ये है डेनमार्क, यानी वह भी यूरोप में ही है, ठीक है। germany इधर hitler वाला, डेनमार्क, Sweden, और हमने देखा इटली, ये देखिए बिल्कुल समंदर में, इधर भी समंदर इधर भी, और ये ग्रीस यूनान जहां का राजा सिकंदर था। ठीक है, तो हम लोग आज चलते हैं किस पर? Sweden के देश पर। ठीक है, यहां पर दो ही नाम मिलते हैं मित्रों। <clears throat> पहला per henrik ling और एक जामलर लिंग, दो लिंग नाम से है। ठीक है, तो यही दोनों बार बार आते हैं, इनकी किताबों के नाम तो नहीं आते, लेकिन इनके बारे में कुछ चीजें जान लीजिए आप लोग। Sweden का इतिहास जी, तो Sweden का इतिहास हम लोग देखते हैं। <clears throat> Per henrik ling, इनका नाम मिलता है, या ये कहिए इन्होंने ही Sweden में शारीरिक शिक्षा के बारे में सबसे पहले पहल की थी, शुरुआत की थी, इसीलिए इनको कहा जाता है शारीरिक शिक्षा का Sweden में पितामह कहा जाता है। ठीक है, इन्होंने शुरुआत किया था। दो लिंग हैं, ध्यान दीजिएगा, अलग अलग मैंने पढ़ाया है, शायद आपको सब नाम याद होता चल रहा है। कल की बात माने germany वाला तो चारों याद होगा, उसके बाद रोम का <clears throat> सब याद होना चाहिए मेरे ख्याल से। चलिए इसके बाद एक टेस्ट लेता हूं, समझ में आ जाएगा कि कितना आप लोग तैयार हैं। तो इनको Sweden में, क्योंकि इन्होंने ऐसा समझा कि इस खेल के माध्यम से अपने शरीर को मजबूत बनाया जा सकता है और पूरे देश को, यहां तक कि इन्होंने किसी की नकल नहीं किया, बल्कि germany ने इनकी नकल किया, per henrik ling की नकल किया। ठीक है, और यह वो जो गट्समर्स की किताब थी जिम्नास्टिक फॉर द यंग, उससे बहुत ज्यादा प्रभावित थे, बहुत ज्यादा प्रभावित थे बस उस किताब से जनरली, और तो इनसे सारे लोगों ने सीखा है। ठीक है, काल देखिए वही है, सत्रह सौ छिहत्तर से अठारह सौ उनतालीस, माने वही सत्रहवीं अठारह अठारहवीं उन्नीसवीं शताब्दी वाला काल। हमारा क्या चल रहा था, रेगुलेटिंग एक्ट वाला समय। ठीक है, अंग्रेज यहां पर हावी हो चुके थे। तो इनको कहा जाता है पितामह, शारीरिक शिक्षा का पितामह किसको? Per henrik ling को। कहां पर? Sweden में। Sweden कहाँ है? स्कैंडिनेवियन देश है, पांच देशों में से एक है, Norway, Sweden, Finland, Iceland, Denmark. ठीक है, अल्फ्रेड नोबेल वाला Sweden. अब आते हैं मालिश, और यह मालिश के भी पितामह माने जाते हैं। माने इन्होंने शारीरिक शिक्षा में मालिश पर बहुत जोर दिया। ध्यान दीजिएगा, कुछ लोग इनको श्रेय नहीं देते हैं और अन्य लोगों को देते हैं, लेकिन ज्यादातर लोग इनको कहते हैं कि मालिश के पितामह हैं ये। ठीक है, फादर ऑफ मसाज। <clears throat> तो इन्होंने बताया कि किस प्रकार से मालिश, जैसे हमारे भारत में बात की जाए तो पहलवानों को सबसे ज्यादा ताकत मालिश से होती है। एक एक पाव, आधा आधा किलो माने लीटर वो तेल जो है बिल्कुल सोख लेते हैं उनका शरीर। और जब घर्षण होता है शरीर पर, चाहे वो गोला गोला घर्षण, लंबा लंबा घर्षण है ना, और अलग कई तरह के मसाज होते हैं, उस टाइप के मसाज से शरीर में जितनी ताकत, जितनी फुर्ती, खास करके जो नर्व्स हैं, जो नसें हैं, या फिर उनकी इन वो नर्वस सिस्टम है, माने जो रक्तवाहिनियां हैं इतनी तेजी से काम करता है, ब्लड सर्कुलेशन इतना बढ़िया चलता है कि आदमी स्वस्थ और ताकतवर रहता है। इसीलिए इन्होंने मसाज पर बहुत जोर दिया, तो मसाज के पितामह कहे जाते हैं। दूसरी बात, इनके जो पिताजी थे, मान लीजिए इनको लगभग चौदह पंद्रह लड़के थे, दो दो पुत्रियां थीं, तो उसी में से एक ये थे आ, कौन, per henrik ling. तो ये जन्मे तो Sweden में, लेकिन कई देशों की यात्रा किया इन्होंने। किस लिए? उसी कुछ सीखने के लिए। इनको मजा नहीं आ रहा था यहाँ पर, तो उन्होंने इंग्लैंड की भी यात्रा किया, फ्रांस की यात्रा किया। तो फ्रांस में कुछ दिन रुक गए, कुछ दिन रुक गए। फ्रेंच एक विद्यालय था जहां पर इन्होंने क्या सीखी, फेंसिंग सीखी, तलवारबाजी, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में फेंसिंग, तलवारबाजी सीखा। उनको लगा कि तलवार सिर्फ न केवल योद्धा बनाता है बल्कि हमारी कलाई को, हमारी सारी ये भुजाओं की हड्डियों को बड़ा मजबूत करता है और वो बड़ा काम आएगा। तो लगभग कई साल तक वहां पर तलवारबाजी सीखा, लेकिन कुछ आर्थिक तंगी आ गई, ये गठिया रोग हो गया उनको, तो वहां से चल दिए। चल के फिर से आ गए अपने देश Sweden में, ठीक है। तो Sweden में एक लुंड विश्वविद्यालय था, लुंड विश्वविद्यालय, ठीक है। ये शारीरिक शिक्षा के संबंध में बहुत ही मशहूर विश्वविद्यालय है, जब आप खोजेंगे तो पाएंगे लुंड विश्वविद्यालय कहाँ है, ये Sweden में। ध्यान दीजिएगा, खूब टहले, यूरोपीय देशों की यात्रा की उन्होंने, इंग्लैंड हमने दिखाया था अभी, germany वगैरह को घूमे, लास्ट में फ्रेंच में रुक गए, वहां पर उन्होंने तलवारबाजी सीखा। तलवारबाजी सीखने के बाद आते हैं लुंड विश्वविद्यालय में, तलवारबाजी लगभग सात आठ साल तक इन्होंने सिखाया एक प्रशिक्षक के रूप में। उनको लगा कि यह तलवारबाजी न केवल आत्मरक्षा के लिए जरूरी है बल्कि बल्कि बहुत ताकतवर बनाती है। और वास्तव में तलवार जिसने चलाया हो, लाठी जिसने भाजा हो, ये हाँ वो उसकी कीमत वही जानता है, ठीक है। लेकिन वह जर्मन Sweden के जो जिम्नास्टिक सिस्टम था उससे प्रभावित नहीं थे। बहुत अच्छा उनको नहीं लग रहा था कि बहुत अच्छे वे में नहीं जा रहा, क्रमबद्ध ढंग से। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने ही क्रमबद्ध ढंग से शारीरिक शिक्षा को शुरुआत किया था, इसलिए उनको पितामह कहते हैं। लेकिन ऐसे लोग जो जो प्रवर्तक होते हैं वो कहीं कमियां देखते हैं तो चुपचाप सहते नहीं हैं, बल्कि कुछ बोलते हैं। तो इन्होंने एक शारीरिक शिक्षक थे बहुत मशहूर पेस्टोलॉजी, उनसे कुछ सीखा। उन उनसे सीखने के बाद कई चीजें परिवर्तन किया। पेस्टोलॉजी ऐसा लग रहा है कि कोई अध्ययन है, लेकिन इस एक शारीरिक शिक्षक थे, बहुत अच्छे टीचर थे, बहुत जानकार थे, उनसे कुछ सीखा, सीखने के बाद उसको लागू किया, खास करके जिम्नास्टिक के क्षेत्र में, ठीक है। तो इन्होंने जिम्नास्टिक को जब आगे बढ़ाने का प्रयास किया तो उसको कई प्रकार में बांटा, कहा कि एक सिंगल जिम्नास्टिक में मजा नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने तीन चार प्रकार बताया। देखिए, पहला एजुकेशनल, एजुकेशनल माने शैक्षिक जिम्नास्टिक, ठीक है। इसमें इन्होंने सबसे बड़ी चीज क्या सिखाया, सबसे बड़ी क्या चीज सिखाया, बैलेंस करना। आपको पता होगा आपके जिम्नास्टिक बैलेंस का ही गेम है, कभी उंगली पे खड़े होते हैं, कभी है ना हॉरिजॉन्टल बार पर, कभी कुछ पर। तो ये बैलेंस करना किस प्रकार से एक पैर पर काफी देर तक खड़े रहते हैं, कैसे बैलेंस करते, गिरते उठते नहीं, थोड़ी सी अगर डिसबैलेंस हो तो आदमी का गर्दन भी टूट सकता है, हाथ पैर भी टूट सकता है। तो एजुकेशनल, ठीक है। उसके बाद इन्होंने कहा मिलिट्री, मिलिट्री जिम्नास्टिक, ठीक है। मिलिट्री जिम्नास्टिक मेरे पास कुछ फिगर्स थे लेकिन नहीं अपलोड कर पाया, आपके लिए कुछ फिगर था। तो आप मान के चलिए जिम्नास्टिक का ऐसा तरीका, शरीर को रबड़ बनाने का ऐसा तरीका जो आपको पहलवान भी बनाती हो, पावरफुल बनाती हो, जो आपके मिलिट्री ट्रेनिंग में काम आता हो, ठीक है। जैसे आजकल होता है कि केवल, केवल ताकत करने के लिए नहीं, केवल ताकत पैदा करने के लिए नहीं कमांडो ट्रेनिंग होती है, मिलिट्री ट्रेनिंग, बल्कि फुर्ती के लिए भी। तो फुर्ती के लिए जिम्नास्ट से बढ़िया कुछ हो नहीं सकता, तो वह फुर्ती के लिए भी वो ट्रेनिंग, अ, देते थे, ठीक है। एक और था, आस्थेटिक, आस्थेटिक जिम्नास्टिक, ठीक। आस्थेटिक जिम्नास्टिक माने सौंदर्य। अब इसमें, अ, जिसको सौंदर्य बढ़ाया खूबसूरती के लिए, खास करके ग्रुप में होता था, आठ दस लोग पंद्रह लोग ग्रुप में लड़कियों का या लड़कों का बड़े खूबसूरत ढंग से बड़े अच्छे लगने के लिए, मतलब मनोरंजन खूब होता था जनता का। अलग अलग देखिए इन्होंने बांट दिया, किसने, per henrik ling ने जिम्नास्टिक को चार भागों में बांटा या तीन भागों में बांटा, कुल मिला जुला के स्पेशली इन्होंने चार भागों में बांटा था। कौन कौन, पहला एजुकेशनल, दूसरा मिलिट्री, तीसरा एस्थेटिक, चौथा स्वास्थ्यवर्धक मेडिकल। ध्यान दीजिएगा मेडिकल जिम्नास्टिक, स्वास्थ्यवर्धक। अब आप समझ जाइए स्वास्थ्यवर्धक में क्या हो सकता है, ऐसे ऐसे आसन, ऐसे ऐसे चीज जो आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक हो, ठीक है। तो मेडिकल जिम्नास्टिक, अब सोचिए जिम्नास्टिक को इन्होंने चार प्रकार से बांटा जो कि सब कुछ हमारे लिए हो। एक केवल मनोरंजन के लिए था, कौन था, एस्थेटिक, सौंदर्य। हिंदी में अगर जान लीजिए कि इसने शैक्षिक जिम्नास्टिक, सैनिक जिम्नास्टिक, सौंदर्यमयी जिम्नास्टिक और स्वास्थ्यवर्धक मेडिकल जिम्नास्टिक, ये चार प्रकार का बांटा किसने, per henrik ling ने। कहां के थे, Sweden के थे। तो मेडिकल माने ऐसे ऐसी चीज करो जिससे हमारी चाहे मांसपेशियां हों चाहे हड्डी हो, कुछ ऐसे ढंग से मजबूत हो, है ना, नसों पर दबाव पड़े कि हमको स्वस्थ रहे, हम बीमार ना हो, हमारी प्रतिरोधक क्षमता, इम्यून सिस्टम मजबूत हो, ठीक है। तो ये चार चीज इन्होंने किया। किसने, पर henrik ling ने। ठीक है, अब आते हैं उनके बेटे, उनके बेटे जामलर लिंग। मैंने पहले ही बताया था कि सिर्फ दो ही नाम आते हैं, per henrik ling और उनके पुत्र जामलर लिंग। ठीक है, तो per henrik ling की, per henrik ling की अठारह सौ उनतालीस में मृत्यु हो गई थी। ठीक है, इन्होंने भी काफी आगे बढ़ाया उनके अपने पिता के नाम को, जब देखा कि उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में, खास करके शारीरिक शिक्षा के क्षेत्र में क्रांति बहाया है, उनको लोग देवता की तरह मान रहे हैं, पितामह मान रहे हैं, तो उन्होंने भी काफी प्रयास किया, काफी प्रयास किया और सोचा कि कुछ ऐसा हो जिससे हमारे पिताजी का नाम रोशन है और हमारे देश Sweden में शारीरिक शिक्षा बढ़ती रहे, और काफी कुछ काम किया। इनका नाम मिलता है जामलर लिंग। ठीक है, तो अठारह सौ उनतालीस में सौ साल, जब सौ वर्ष हो गया उनके मरे हुए, तो मतलब यह उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में प्रथम ling yad हुआ। कहां पर? Sweden के स्टॉकहोम में। ठीक है, Sweden के स्टॉकहोम में प्रथम ling yad हुआ। अब वहां कई देशों को बुलाया गया, काफी देश के लोग आए, अपनी खेलों का प्रदर्शन किया, जिसमें से इंग्लैंड, germany, हंगरी, डेनमार्क और आ, रोम तो नहीं था, इंग्लैंड था, germany था, हंगरी था, डेनमार्क था और Sweden तो था ही। इन सब लोगों ने मिल करके, ध्यान दीजिएगा, जैसे आज सैकड़ों देश शामिल होते olympic में, उसी तरह उस प्रकार ling yad, प्रथम ling yad बार बार पेपर में आया हुआ है। प्रथम ling yad का आयोजन उन्नीस सौ उनतालीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में स्टॉकहोम में हुआ था, Sweden में हुआ था, जहां पर चार पांच देश के लोग आए और उन्होंने अपने कुछ खेलों का प्रदर्शन किया। ठीक है, और आ, किसका नाम बढ़ाया? सबसे पहले तो इनका नाम बढ़ाया per henrik ling का, उसके बाद उसी के माध्यम से खेलों को आगे बढ़ाया, जिस खेल का उन्होंने आविष्कार किया था, खास करके कुछ जिम्नास्टिक के बारे में ज्यादा गेम हुआ। ठीक है, लेकिन मशहूर क्या है? second ling yad. ठीक है, second ling yad ये हुआ था उन्नीस सौ उनचास में। साथियों, उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और आप लोग इसको हमेशा याद रखिएगा। second ling yad उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। यह भी कहाँ हुआ था? स्टॉकहोम में, यानी Sweden की राजधानी स्टॉकहोम, यहां हुआ था। किस लिए मशहूर है? पहली बात कि बहुत भव्य लेवल पर हुआ था, बहुत सफल आयोजन रहा था, पूरी दुनिया में इसका नाम हुआ second ling yad. और हमारा क्यों नाम हुआ? क्योंकि हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, ठीक है, प्रसारक मंडल। आप इस संस्था का नाम सुनेंगे, आगे इसको पढ़ाऊंगा मैं, थोड़ा डिटेल में पढ़ाऊंगा। तो यह हमारे भारत में 1964 में दो वैद्य बंधुओं ने, ठीक है, एक वैद्य बंधुओं, एक थे अनंत कृष्णा राव, एक अनंत और एक अनंत वैद्य और एक और वैद्य थे, ठीक है, अनंत कृष्णा राव वैद्य थे और अंबा दत्त थे, मान लीजिए शायद I think Amba Dutt, अगर नाम भूलेगा तो आप लोग, नाम भूल रहा हो तो आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा। दो वैद्य बंधु थे, इन्होंने अमरावती में एक, अमरावती माने महाराष्ट्र, अमरावती में एक सेंटर खोला, हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, ठीक है। 1914 में वही फर्स्ट वर्ल्ड वार शुरू हो रहा था, तो बाद में उसका पहले नाम हनुमान के ऊपर था, फिर धीरे धीरे करके उसका नाम हो गया हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल। यहाँ पर मल्ल युद्ध वगैरह और भी चीजें, हनुमान नाम ही है, तो कुछ ऐसी चीजें होती थी जिससे शारीरिक गतिविधियों में बड़ी मजबूती आए। और यहाँ की खासियत क्या है, आज भी है ये, ध्यान दीजिएगा, आज भी है अमरावती में, महाराष्ट्र के अमरावती जिले में आज भी हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, अंबादत्त, ठीक है, हाँ, और अनंत, दो वैद्य बंधुओं ने इसकी स्थापना की थी 1914 में। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पर बड़े बड़े क्रांति, और ये दोनों क्रांतिकारी थे, यहाँ पर बड़े बड़े क्रांतिकारी आए थे वहां का अवलोकन करने के लिए, देखने आए थे। जैसे गांधी जी भी गए थे, चंद्रशेखर आजाद भी गए थे यहाँ पर, सुभाष चंद्र बोस गए थे। आप कल्पना कर सकते हैं किस प्रकार की संस्था रही होगी जहां पर ऐसे ऐसे महान हस्तियों का पदार्पण हुआ हो। और दूसरी बात, जो भगत सिंह के साथ जो फांसी पर लटके थे राजगुरु साहब, यहाँ पर अध्ययन भी किए थे। राजगुरु यहाँ पर हाँ लड़े उड़े थे और सीखे थे, जो यहाँ शारीरिक शिक्षा के कई पहलू, कई दाव सीखे थे, ठीक है। तो हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल 1914 में दो बंधु अंबादत्त और अनंत वैद्य के द्वारा बनाया गया अमरावती में। और इसने क्या काम किया था, ध्यान दीजिएगा, इसको I think मिटा दे रहा हूं। इसने क्या काम किया था कि second ling yad में भाग लिया था, सेकंड वाले में, ध्यान दीजिएगा, second ling yad में भाग लेकर क्या गजब का प्रदर्शन किया था। malkhan, malkhan नाम सुना होगा आपने, नहीं सुना होगा तो बता रहा हूं। दूसरे सांस्कृतिक प्रोग्राम, सांस्कृतिक प्रोग्राम और कुछ शारीरिक गतिविधियां, ठीक है, तीन प्रोग्राम इन्होंने किया था। कहां पर? उन्नीस सौ उनचास के स्टॉकहोम में होने वाले सेकंड लिंगयार्ड में हमारे HVPM यानी हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल ने भाग लिया था। और malkhan, मल्ल मीन्स होता है मल्ल युद्ध माने रेसलिंग कुश्ती, और खंभ माने खंबा, तो खंबे पर हो जाने वाली कुश्ती आपने देखा होगा, शायद इंडियन आइडल में आपने देखा होगा, जो इस प्रकार के आ, जो ये होते हैं पोल टाइप होते हैं, ठीक है, ये इस टाइप के बड़े से, और उस पर एक आदमी चढ़ता है, एक लड़का, दो लड़का, एक आदमी, दो आदमी, हमारे भारत में आज भी ये जबरदस्त सिखाया जाता है। और उसके बाद उसी पर लपेट करके ऊपर चढ़ाना, नीचे चढ़ना, एक छोटी सी मिस्टेक हो तो आदमी मर सकता है, लेकिन क्या गजब की पूरे शरीर को तोड़ मरोड़ कर ऐसा प्रदर्शन करते हैं। तो यहां पर उन्होंने किया था स्टॉकहोम में, बड़ी तारीफ हुई थी। और सांस्कृतिक प्रोग्राम भी किया था, चूंकि इसी टाइप के लोग तो चाहिए होते हैं सांस्कृतिक कार्यक्रम में। और शारीरिक जो सीखा था इन्होंने यहाँ पर कुछ, हाँ मल्ल, अब मल्ल युद्ध ही है, लेकिन वैसा युद्ध जो खंबा पर किया जाए, malkhan है ना, इसको हम लोग मुगदर जो कहते थे भांजते, मुगदर जैसा होता है, मुगदर छोटे में होता है, ये बहुत बड़े में होता है, दो फीट, चार फीट, छह फीट, आठ फीट, जितनी ऊंचाई दे सको आप, जैसा कर सको। और 1936 में बर्लिन में जो olympic खेल हुआ था, ध्यान दीजिएगा, बर्लिन में, इसमें भी हमारे HVPM ने भाग लिया था। थोड़ा सा इसी बहाने मैंने बता दिया क्योंकि ling yad का संबंध है। तो 1936 में बर्लिन माने germany में, जिस समय hitler वहां का राजा था, हीरो था, पूरे दुनिया का सबसे बड़ा ताकतवर उसमें अपने माना जाता था, तो उसके संरक्षण में germany में हुआ था और उसने भी इस संस्था को अवार्ड दिया था। बहुत अच्छा इन्होंने प्रदर्शन किया था। HVPM Hanuman व्यायाम प्रसारक मंडल को बहुत इनाम उनाम दिया था, एक मेडल भी दिया था, ठीक है, कि आप लोग बहुत अच्छा किए हो। तो second ling yad किसकी याद में था ये? per henrik ling की याद में था, जो कहां जन्मे थे? Sweden में जन्मे थे, ठीक है। उन्नीस सौ उनतालीस में पहला, उन्नीस सौ उनचास में दूसरा ling yad, ये दो ही आता है बार बार, ठीक है। और रही बात जामला लिंग, तो ये सेकंड है, उनका कोई ऐसी बुक वगैरह नहीं मशहूर है। तो आज हमने देखा Sweden के बारे में, Sweden का शारीरिक शिक्षा क्षेत्र में योगदान और यहां पर खेल का क्या सिस्टम था, ठीक है, जिम्नास्टिक में उन्होंने क्या योगदान दिया। चलिए, कैसा लगा बताइएगा जरूर। कमेंट करने में आप बहुत संकोच करते, बट कोई बात नहीं, मैं अपना काम जारी रखूंगा, आप अपना काम जारी रखिए, ठीक है। बताइएगा कैसा लगा, नहीं बताते तो भी मुझे पता है कि आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। इस कॉन्फिडेंस के साथ कि अगले वीडियो में कल फिर आऊंगा, और ये छह पार्ट में होगा, I think कल लास्ट होगा ये इतिहास, खास करके विश्व के इतिहास का जो खेल का इतिहास है। उसके बाद हम लोग एनाटॉमी पर भी चलेंगे, खेल के स्टेडियम के बारे में चलेंगे, टूर्नामेंट के बारे में, सब पूरा टोटल लगभग डेढ़ सौ से दो सौ वीडियो जाएगा, और बिल्कुल याद होते हुए, ऐसा नहीं कि हमने डाल दिया और आप लिखते रहें और पढ़ते रहें। हाँ, नोट्स जरूर बनाइएगा, नोट्स जरूर बनाइएगा, तभी मजा आएगा, नहीं तो सब बेकार हो जाएगा, ठीक है।
मिलते हैं दोबारा बहुत जल्द, शीघ्र ही, आई थिंक कल ही। नमस्कार।